हारत माता की जय। साथ्यों, आपका ये होसला, आपका शाष्य और माभार्ती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुल्निय है आपकी जिवर्टा भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उंचाई पर आप मा भारती की ढाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे पिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आपका निश्चा है उस गाटी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाएं उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ति आस पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहा है साथ शार अपनी आँखों से इसे देख रहा है साथियों जब देश की रक्षा आपके हाथों में हैं आपके मजबूत इरादों में हैं तो एक अटूट विश्वास है सिर्व मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिंद भी है आप जब सरहक पर डटे है तो यही बात बनते एक देश्वासी को देश के लिए दिन राद काम करने के लिए प्रेविक करती है आत्म निर्भर भारत का संकल आप लोगों के कारण आपके त्याज बलिदान पुरसाद के कारण और मजबूत होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला थोजियों को भी देख रहा हूँ युद्ध के महडान में सीमा पर ये दर्श अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जैवोर कलम आज उनकी जैवोर तो मैं आज अपनी बानी से आपकी जै बोलता हूँ आपका विननन करता हूँ मैं गलवान गहड़ी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इनमें पूरत से, पस्चिन से, उत्तर से, दक्सिर से देश के हर कोने के बीर अपना शौरिय दिखाते थे उनके पराकरम, उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जैकारा कर रही है आज हर देश वाजी का सीर आपके सामने, अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक, नतमस्तक होकर के नमन खरता है आज हर भारतिय की छाती, आपकी बीरता और पराकरम से फुली हुई है साथियों, सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शवर्य और पराकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लद्दाव से लेकर करगील और सिया चिन तक रेजांगला की परफिली जोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी, हर पहाड, हर जर्रा जर्रा हर कंगर, पत्थर, भारतिय सैंजिकों के पराकरम की गवाही देते है फोटिंग कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुरिया ने आपका अदम में साहत देखा है, जाने है, आपकी शौर्य गाथाएं गर्र गर्र में गुंज रही हैं और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर, आपकी फायर गोई देखी हैं और आपकी फ्यूरी भी साथियों, लग्दा का तो ये पूरा हिस्सा, ये भारत का मस्तख है, 130 करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है ये भूमी भारत के लिए सर्वस्व त्याग करने के लिए हमेशा तैयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत पगुला रिंपोंचे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिंपोंचे की ही उनी के फैरन जिनोंने दुश्बन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंपोंचे के गुवाई में यहां अलगाव पदा करने की हर साधीस को लद्दा की राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया ये विनी के प्रेवक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेणा मिली आज लद्दाक के लोग हर स्थर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक्त्य हो राष्ट को ससक्त करने के लिए अदभूत योगदान दे रहे हैं साथियों हमारी यहां तहां जाता है खड़गेन आक्रम्या बन्जीत है खड़गेन आक्रम्या बुन्जीत है वीर भोग्या वसुंद्रा यानि वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं ये धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही ऊंचा है ये सामर्थ है और ये संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर ये साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हमलों को अत्याचारों का मुहतोर जवाब दिया है हम और ये हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को वियादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंडा से हर आक्रमा के बार भारत और ससक्तों करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी शांते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पुर्वशर्ट होती है भारत आज जल फल नग और अंत्रिक तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्षय मानव कल्यान ही है भारत आज आदुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्वार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्वार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उद्व को अगर हम याद करें विश्व उद्व हो या बिश्व शांती की बात जब भी ज़रुत पड़ी है विश्व ने हमारे भीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व शांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानव तक इंसान योग की हिमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान सद्कृति को साबिद करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्नुवर्जी ने सैंक्रो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ वड़ी चेलाव तेकूं ये ना ना नगे ये मं पड़ाई कहा यानि शौर्या सम्मान मर्यादा पुन ब्यहवार की परंपरा और विश्वस्नियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिब्ब होते हैं भारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समय अक्त हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही आउसर है और विकासवाद ही वविष्च का आधार भी है बीतेश इस शताब्यों ने बीतेश इसुदाब्यों में विस्तारबाद ने ही मानवतां का सबसे ज़्यादा हित्या मानवतां को विनास करने का व्यास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हो हुई है उसने हमेशा विश्व शान्ति के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिद गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभव रहा है और इसी अनुभव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तारबाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्क्वित है और विकास की खुली स्पर्धा का स्वादत कर रहा है साथियों जब जब मैं रास्त रक्षा से जुड़े किसी नीड़े के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मर्ण करता हूँ जब भी मैं रास्त रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मर्ण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मर्ण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी वेवीर माता हैं दूसरी वेवीर माता हैं जिनोंने आप जैसे प्रवाग पराक्रमी योद्दाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का स्मर्ण करता हूँ मेरे नेरे की कसोडी यही है इसी कसोडी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आधुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ज्यान देते रहे हैं अब देश में बार्डर इनफा सक्षे पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया जाए इससे बार्डर इरिया बार्डर इरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सडके पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुँचता है साथियों सेना उम्में बहतर समनवाई के लिए लब्मे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ आप डिफेंस स्टाप के पत का गठन करे की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान बन रैंक बन पैंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की सही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साध्यों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का सम्मंद प्रतिबत्यता से हैं कन्विशन से हैं साहस करुणा है साहस कंपेशन है साहस वो है जो हमें मिर्भीक और अडिक होकर सत्तके में पख्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों पेश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम में साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकाश्टा है पेश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आई टी बी पी के जमान हो बी एस एक के साथ ही हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जमान हो मुश्टिन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो स्रमीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिलाकर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेत आपदाओं से एक साथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस भारत के समने को लेकर और विशेस रुप से आप सब सरहत पर देश की रख्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे यह मैं आज आपको विश्वार दिलाने आया हूँ हम एक ससक्त और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जब मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक बार आप सभी का रवे से बहुत पाद अभिनननर करता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बन्दे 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 बन्दे